नमस्कार दोस्तों, ये पाम इनकी उम्र 51 इयर्स है और काफ़ी उतार चढ़ाव इस पाम ने देखे हैं। यानी छोटी छोटी राहु रेखाएँ प्लस प्रोग्रेस लाइन है, सारा कुछ होते होते भी यानी हर दो तीन साल में कोई ना कोई रुकावट इनके जीवन में चलती रही होगी। ये अलग ही डिफरेंट टाइप का पाम है और संघर्ष करते ही जीवन भर दिख रहे होंगे, जीवन भर संघर्ष, क्योंकि राहु रेखा है बहुत स्ट्रांग तो नहीं है पर छोटी छोटी भी व्यक्ति के जीवन में काफ़ी बाधाएं लाती है। अब इस पाम को देखें तो ये पाम कंप्लीट स्क्वेरिश है। व्यक्ति मेहनती होता है और मेहनत करके अपने जीवन को सक्सेसफुल बनाता है। काफ़ी मेहनती होंगे पर बार बार जीवन में राहु रेखा इनका प्रॉब्लम क्रिएट करती होगी इनके जीवन में। अंगूठा भी मध्यम टाइप का है तो मध्यम पर्सनालिटी होगी। फर्स्ट फैलेंज नुकीला है, कार्य के प्रति जिद्द भी होगी। सेकंड फैलेंज भी अच्छा है तो तथ्यों के साथ लॉजिक के साथ अपनी बात बताने में भी एक्सपर्ट होंगे। फर्स्ट उंगली थोड़ी सी बैंड हो रही है तो व्यक्ति में धार्मिक भावना भी होगी। सूर्य की उंगली बड़ी है तो हिम्मती स्वभाव भी होता है। प्लस इनके थर्ड फैलेंज कंप्लीट एक प्रेस कर किए हुए कपड़े की तरह है तो बिजनेस माइंडेड व्यक्ति होंगे। पर फिर भी सारे प्लस पॉइंट होने के बावजूद भी पामिस्ट्री की यही खासियत है, अगर सारे पॉइंट अच्छे हैं पर एक आध जगह पर कहीं पर माइनस पॉइंट आ गया तो व्यक्ति सदा संघर्ष करते हुए दिखता है। तो सेम चीज़ है, सारी चीज़ें पॉजिटिव है इनके हाथ में, पर छोटी छोटी राहु रेखाओं ने इनके जीवन को डिस्टर्ब करके रखा हुआ है। छोटी उंगली भी फर्स्ट फैलेंज तक पहुंच रही है, प्लस घुमाव भी है, तो जब छोटी उंगली मुड़ती है तो व्यक्ति पैसा कमाने में एक्सपर्ट होता है। और सूर्य पर्वत की फर्स्ट फैलेंज तक, उंगली के फर्स्ट फैलेंज तक पहुंच रही है तो व्यक्ति डॉक्यूमेंटेशन, फाइलिंग, चीज़ों को संभाल कर रखना, मनी मैनेजमेंट, अकाउंट्स, ये सारी चीज़ों में एक्सपर्ट होता है। और प्लस ये उंगली और अंगूठा अगर किसी व्यक्ति का अच्छा है तो आधी जंग तो ऐसे ही जीत लेता है। बुध पर्वत पर भी देखें तो बहुत सारी खड़ी लाइनें, एक दो तीन चार, ये जब लाइनें होती है तो व्यक्ति बोली बहुत अच्छी होती है, दिखने में सुंदर होता है, प्लस व्यापार वाणिज्य के गुण अच्छे होते हैं, बेसिक विज्ञान के गुण भी अच्छे होते हैं। चाहे अगर कॉमर्स का व्यक्ति भी है तो भी उसको बेसिक साइंस का नॉलेज या टेक्नोलॉजी का नॉलेज जरूर होता है।
तो ये प्लस पॉइंट है। और साथ साथ में सेवा भावी किस्म के भी इंसान रहते हैं, खाली पैसा कमाना नहीं, साथ में सेवा की और भी इनका रुख होता है। सूर्य पर्वत पर देखें तो इन एक शुक्र वलय बना हुआ है। ये व्यक्ति को जैसे जन्म लेता है परिवार संपन्न बनता है और ये जीवन भर साथ देता है पैसे के रूप में। जहाँ आम इंसान एक हज़ार कमाता है वहाँ ये लाखों कमाते हैं। इस तरह का फ़ायदा व्यक्ति को मिलता है। और यहाँ पर बहुत सारी रेखाएं हैं। जब बहुत सारी रेखाएं हो तो व्यक्ति का कंसंट्रेशन लेवल वो लेवल का नहीं होता जो एक होना चाहिए, एक जगह पर ध्यान नहीं लगा पाता। तो इसका उपाय मैं दूंगा इनको। और यहाँ पर छोटे मोटे स्क्वायर भी बन रहे। जब स्क्वायर होते तो व्यक्ति का फैला हुआ मल्टी सिटी का काम पाया जाता है और व्यक्ति अपनी आय से अच्छी तरह से रहता है। यहाँ पर मल्टीपल प्रॉपर्टी की साइन भी बनी हुई है, तो जीवन में ये भी लाभ मिलेगा। पर सारी चीज़ें बोलते बोलते यहाँ पर राहु रेखाएं जब आती है तो कहीं ना कहीं हमारी भी हिम्मत टूट जाती है। विद्या रेखा भी बनी है तो व्यक्ति बेसिक नॉलेज अच्छा होता है और बेसिक नॉलेज के कारण व्यक्ति अपने जीवन में सफलता भी अच्छी पाता है और लोग इनको पूछ पूछ कर काम करते हैं। शनि पर्वत भी देखे तो एकदम फ्लैट है, तो आलस से क्या होता है पता ही नहीं होता। प्लस यहाँ पर छोटे छोटे स्क्वायर बने हुए, तो इनको पुश्तैनी ज़मीन जायदाद मिलने के भी चांसेस काफ़ी ब्राइट है। और दो तीन स्क्वायर बने हुए, कम से कम तीन से चार स्क्वायर बने, तो छोटी छोटी पुश्तैनी ज़मीन जायदाद का लाभ भी इनको जीवन में प्राप्त होगा। और कंटिन्यू रेखाएं बनी हुई है, मैं क्लोजअप में शो करूंगा। मल्टीपल इनकम के सोर्स हमेशा बने रहेंगे, जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी वैसे वैसे बने रहेंगे। और आलस क्या होता है इनको पता ही नहीं होता, इतने एक्टिव होते हैं। सेम गुरु पर्वत पर भी देखे तो गुरु पर्वत भी क्लीन है, एक रेखा चल रही है, एक दो रेखा आड़ी है, ये मल्टीपल इनकम की और इशारा करती है। और गुरु पर्वत थोड़ा सा छोटा है, तो कहीं ना कहीं परिवार से दूर रहने का मौका आता होगा। इतना भी छोटा नहीं है कि बहुत ज़्यादा दूर, पर कभी ना कभी इस तरह का अवसर इनके जीवन में आया होगा या आगे आ सकता है। बाकी ऐसी कोई दूसरी साइन नहीं दिख रही। हाँ, यहाँ पर एक दो रेखाएं दिख रही है, ये बुढ़ापे में सफलता की ओर इशारा कर रही है।
अंदरूनी मंगल बहुत ज़्यादा मजबूत नहीं है और बहुत ज़्यादा कमज़ोर भी नहीं है और यहाँ पर बहुत सारी रेखाएं है। जब इतनी रेखाएं होती है तो व्यक्ति चिंतित स्वभाव रहता है और किसी के भी हाथ में जब राहु रेखाएं काटती हो तो व्यक्ति का कोई ना कोई बाधाएं आती ही रहती है और ये चिंता रेखाएं होनी स्वाभाविक है। पर इसका इलाज है भोलेनाथ के मंदिर पर डेली जल चढ़ाना और मेडिटेशन करना। नो डाउट आपको मेडिटेशन करने में शुरुआत में काफ़ी तकलीफ आएगी, पर आपको करना ही पड़ेगा। तो ये रेखा है आपकी जो चिंता रेखा है ये काफ़ी डल हो जाएगी और आपको काफ़ी रिलैक्स हो जाएगा। अंदरूनी बाहरी मंगल भी अच्छा है, ये व्यक्ति को कहीं ना कहीं हिम्मत देता है और व्यक्ति अपने लेवल पर लड़ने की कोशिश करता है और जब किसी से मिलता है तो एनर्जी के साथ मिलता है। और यहाँ पर देखें तो एक रेखा ये चल रही है, ये बहुत बार ये कंप्लीट हो जाए तो ये पूर्व पुण्य रेखा बनती है और बहुत बार ये आधी रहती है तो कोर्ट केस या पुलिस स्टेशन से रिलेटेड इशू व्यक्ति के जीवन में आते हैं। और चंद्र पर्वत अच्छा है और यहाँ पर एक दो यात्रा रेखाएं भी है, तो यात्राओं का लाभ इनको जीवन में अवश्य मिलेगा। हाँ, बहुत सारा उठा हुआ तो नहीं है, पर एक व्यवस्थित चंद्र पर्वत जरूर है। इस तरह का चंद्र पर्वत व्यक्ति को कभी भी चांस होता है, मैं ये नहीं कहता हूँ कि हंड्रेड परसेंट, पर चांसेस ज़रूर बनते हैं विदेश से संबंध आने के, डायरेक्ट या इनडायरेक्ट रूप से। हाँ, बहुत सारा उभर उभरा हुआ हो तो हंड्रेड परसेंट हम कह सकते हैं कि व्यक्ति का विदेश से संबंध आएगा, आएगा और आएगा। पर फिर भी एक मध्यम किस्म का चंद्र पर्वत है, तो काफ़ी अच्छी सोच रखते होंगे अपने जीवन में। और साथ में देखें तो यहाँ पर इनके मनी ट्रायंगल इतना स्ट्रांग नहीं है, ये इतना सा ही मनी ट्रायंगल बन रहा है। तो इनकम के स्रोत नो डाउट शुक्र वलय के कारण अच्छे क्रिएट होते, पर कहीं ना कहीं इन्वेस्टमेंट तुरंत करने की कोशिश करते होंगे। और एक रेखा यहाँ पर इस तरह से चल रही है और ये इसके द्वारा बनने वाला एक ग्रेटर ट्रायंगल, ये कैसे भी करके अपने जीवन में उतार चढ़ाव आते आते भी समृद्धि हासिल कर ही लेंगे, क्योंकि ये ग्रेटर ट्रायंगल बना हुआ है, ये व्यक्ति को कभी ना कभी समृद्ध बना ही देता है, उस लेवल तक पहुंचा ही देता है, क्योंकि ग्रेटर ट्रायंगल जरूर बना हुआ है इनके हाथ में। हाँ, थोड़ा सा ओपन यहाँ पर हल्का सा हुआ है, पर फिर भी मैं कहूँगा ये ग्रेटर ट्रायंगल है, ये बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है और इसके द्वारा ओपन मनी ट्रायंगल भी बन रहा है। और यहाँ पर जब फोक बनता है तो व्यक्ति के जीवन में यात्राएं भरपूर रहती है, यात्राओं का दौर अच्छा खासा चलता है।
शुक्र पर्वत पर भी देखे तो बहुत सारी बारीक रेखाएँ ये व्यक्ति को जीवन में डिस्टर्बेंस लाती है। ऐसा लगता है जैसे किसी ने जकड़ के रखा हो, आगे बढ़ने नहीं मिलता। इस तरह की फीलिंग इनको आती होगी। और इसका उपाय है, पूजा का उपाय मैं इनको दे दूंगा। और एक शुक्र की रेखा है, ये व्यक्ति को कभी-कभी लग्जरियस लाइफ देती है, पर यहाँ पर ये जो बारीक रेखा है ये व्यक्ति को बहुत ज़्यादा डिस्टर्बेंस लाती है जीवन में। और शुक्र अच्छा है तो पैसा तो ये कमाते होंगे। अब इनकी हृदय रेखा, हृदय रेखा देखे तो गुरु पर्वत से शुरू होकर ये सीधी चल रही है और यहाँ पर फ्लैट लाइन भी है। तो व्यक्ति कितना भी दुखी हो, थोड़ी देर दुखी होता है, उसके बाद खुशी ढूंढता है। और जब गुरु पर्वत से शुरू होती है तो व्यक्ति भरोसे लायक इंसान होता है। किसी के सौ रुपये भी बाकी होंगे तो सामने से देकर आएगा। इस तरह की मानसिकता ये लोग रखते हैं जब अगर गुरु पर्वत से टच हो जाती है तो। ये हो गया दोनों के बीच का डिवाइडेशन और ये लगभग टच कर रही है। और हृदय रेखा मध्यम टाइप की है तो झंझटें तो जीवन में रहने वाली है, क्योंकि डार्क कलर है, बहुत ज़्यादा भी नहीं होगी और बहुत ज़्यादा कम भी नहीं होगी, तो झंझटें तो जीवन में इनके ज़रूर रहेगी। अब इनकी माइंड लाइन को देखें तो कंप्लीट गुरु पर्वत से शुरू होकर ये इस तरह से यहाँ तक आ रही है और यहाँ पर एक शाखा भी है। जनरली इस तरह की शाखा जब निकलती है तो देखा गया है ऊपर या नीचे तो व्यक्ति को नींद से रिलेटेड कभी ना कभी प्रॉब्लम आता है, जल्दी नींद नहीं आती। पर यह ज़रूरी नहीं कि व्यक्ति के पूरे जीवन ये प्रॉब्लम रहता है, कभी ना कभी ये प्रॉब्लम अति हो जाता है और कभी-कभी रिलैक्स भी होता है। और इसी माइंड लाइन पर लगभग 33 से लेकर 43 तक कंटिन्यू रेखाओं ने काटा है। ये पीरियड इनको कमर से दर्द रिलेटेड कोई ना कोई इश्यू जरूर जीवन में आया होगा, क्योंकि ये माइंड लाइन का संबंध सीधा करोड़ रज्जु से है, अपनी स्पाइनल कॉर्ड से है, और उस पर कहीं पर भी कोई रेखा काटती है तो उस पीरियड में व्यक्ति को कमर से रिलेटेड दर्द जरूर सहना पड़ता है। इस पीरियड में इन्होंने सहन किया होगा और उसके बाद माइंड लाइन स्मूथ चलकर आगे चल रही है। बाकी माइंड लाइन अच्छी है, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। हाँ, बीच-बीच में महत्वाकांक्षा अच्छी होगी और महत्वाकांक्षा पूरी भी करेंगे। अब चलते इनके जीवन रेखा पर। जीवन रेखा पर देखें तो बहुत सारा उतार चढ़ाव दिख रहा है। एक उम्र लगभग 28 के आसपास राहु रेखा ने काटा, उसके बाद 32, 33, 36, 37 ये कंटिन्यू राहु रेखाएं काटी। उसके बाद 40 ये इस तरह से राहु रेखाएं कट कर रही है। फिर 42 से लेके बयालीस से लेके 49 तक का पीरियड काफ़ी उत्तम गया होगा, क्योंकि तीन चार ऑफशूट है, ये पीरियड इनके लिए काफ़ी उत्तम गया होगा। और उसके बाद फिर वापस पीरियड राहु रेखा वाला आ रहा है, जो वर्तमान पीरियड है, अभी इनकी उम्र 51 है और यहाँ पर कट लग रहे। ये जब राहु रेखा काटती है और ये लगभग 63 तक इस तरह की पोजीशन इनके जीवन में चल रही है। हर डेढ़ दो साल में, ढाई साल में कोई ना कोई राहु रेखा इनको काट रही है। बयालीस से लेके 49 का पीरियड काफ़ी उत्तम रहा होगा और वैसी चीज़ यहाँ पर देखिए फेट लाइन भी चमक रही है। और इस पीरियड के बाद वापस राहु रेखाओं ने इंजर्ड किया और इस पीरियड में भी राहु रेखाएँ थी, पर जब प्रोग्रेस लाइन होती है तो उसका असर इतना महसूस नहीं होता। मेरी इनसे सलाह है, अगर जीवन को उत्तम बनाना है तो सुबह शाम स्ट्रीट डॉगों को खाना खिलाइए। सूरज अस्त होने के बाद आप जो गरीब वर्ग होता है उनको खुश करिए, दान करिए। अपाहिज मिले या गरीब व्यक्ति मिले शाम के समय सूरज ढलने के बाद ये काम करिए, आपके जीवन में उन्नति 100% आएगी, क्योंकि सारी चीज़ें बनी हुई है। ग्रेटर ट्रायंगल बना हुआ है, शुक्र वलय बना हुआ है, केवल राहु रेखा आपका जीवन डिस्टर्ब कर रही है। कोई ना कोई बाधा है, सब तरह से आप चतुर हो, बिजनेस माइंडेड हो, सब कुछ है, पर हर समय कोई ना कोई डेढ़ दो साल में आपको कोई ना कोई रुकावट, ढाई साल में, तीन साल में कोई ना कोई रुकावट आ रही है। और होती है वो छोटी रुकावटें, पर फिर भी रुकावटें रुकावटें ही है। तो व्यक्ति कहीं से चैन से नहीं रह पाता, अच्छी खासी तकलीफों का सामना व्यक्ति करता है। सेम चीज़ इनकी फेट लाइन पर भी है। मैं इनका क्लोजअप लेता हूँ, ये इनका क्लोजअप। यहाँ पर देखिए, एक इकतीस बत्तीस के आसपास इधर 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 कंटिन्यू कट लगे हुए हैं। ये इन्वेस्टमेंट शो हो रहा है, लगभग उम्र बयालीस तिरालीस के आसपास। फिर उसके बाद भी कट, ये ये कंटिन्यू कट लगते हैं और ये चलकर यहाँ से उस कंटिन्यू मल्टीपल इनकम के स्रोत इनके पास बने हुए हैं। ये मेन प्रॉब्लम इनकी राहु रेखाओं से रिलेटेड है जीवन में। इसका उपाय इनको हंड्रेड परसेंट करना होगा, नहीं तो जीवन में बाधाएं आती रहेगी और तकलीफ उठाते रहोगे। हाँ, इनकम आपके एंड तक बनी रहेगी, इनकम के साधन आपके पास बुढ़ापे तक बने रहेंगे, कंटिन्यू इनकम आती रहेगी, पर रुकावटें भी आपको जीवन भर आती रहेगी। और जब भी इनकम आती है अच्छी खासी आती है, क्योंकि शुक्र वलय वाला हाथ है, इसमें प्रॉब्लम नहीं है, पर रुकावटें आपको बार बार डिस्टर्ब करती है। तो आशा रखता हूँ आपके सभी प्रश्नों का जवाब आपको मिल गया होगा और आप लोगों का पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।